झारखंड के ग्रामवासियों को मैं एक सूचना देना चाहता हूं, मैं एक जानकारी देना चाहता हूं। वो जानकारी बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण है। वो क्या जानकारी है, पहले तो आप देखिए कि एक जलमीनार लगा हुआ है, कैमरा दिखाइए, यहाँ पे एक जलमीनार लगा हुआ है और जलमीनार लगा हुआ है, उसके आगे देखिए नल जो है बोर अलग है और नल अलग अलग लगा हुआ है, तीनों नल ये देखिए, और बराबर निकासी के लिए पानी निकलने के लिए भी बना हुआ है। ठीक है, तो ज़्यादातर आप पंचायतों में देखते हैं जलमीनार लगता है, क्या करता है उसी में लगा देता है और जलमीनार के नीचे टांग देता है। अब आपको जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो हम आपको बताते हैं। ये देखिए, जलमीनार के ऊपर एक बोर्ड टांगा हुआ है और बोर्ड में लिखा हुआ है पंद्रहवें वित्त आयोग मद, मतलब पंद्रहवें वित्त आयोग से इसका फंडिंग हुआ है मुखिया को। मुखिया का नाम लिखा हुआ है आशा आशो देवी मुखिया, ग्राम पंचायत सोसो, प्रखंड दुलमी, जिला रामगढ़। योजना का नाम है ग्राम सोसो में लोविन महतो के घर के सामने सोलर आधारित जल मीनार। योजना संख्या तीन दो हजार इक्कीस बाईस। प्रकलित राशि मतलब कितना इसके लिए राशि मिला है, दो लाख उनचास हजार नौ सौ बयालीस रुपया। तो ये जानकारी क्या है कि आप लोग के यहाँ जो जल मीनार लगता है, आप लोग के यहाँ कोई भी योजना आता है तो आप लोग को कुछ पता ही नहीं चलता है कि योजना का नाम क्या है, किसके तहत पैसा मिला है, कितना का योजना है, यो ये सारी चीजें लिखना चाहिए। देखिए कितने अच्छे से लिखा हुआ है यहाँ पे, आप खुद देखिए, एग्जाम्पल है ये। इससे क्या होगा कि आपको जो है पूरे तरीके से जानकारी हो जाएगी कि हमारे पास जो हमारे एरिया में जो जल मीनार लगा हुआ कितने का लगा हुआ है। अब देखिए कितने अच्छे से यहाँ पे अच्छे से बोर्ड बना के टांगा हुआ है। तो ये जानकारी था आप लोगों के लिए। जब आपके मुखिया कुछ भी लगवाते हैं तो उनसे कहा कीजिए कि कम से कम कौन से आ, आ, योजना के तहत ये लग रहा है, कितना पैसा आया है, ये सारी चीजें इस पे लिख के टंगवाइए। तब तक देखते रहिए bhawkal TV न्यूज। जय हिंद।